और इस बीच एक बड़ी खबर मिल रही है साहिब गंज से जहां तीसरे दिन भी CBI की काररवाई चल रही है बड़ी खबर साहिब गंज से आपको बता रहा है साहिब गंज में राजमहल इलाके में चिट फंड कमपनी और नन बैंकिंग कमपनियों के खिलाफ CBI की कारवाई तीसरे दिन भी चल रही है ऐसी कई कमपनियों से जुड़े महतपोन दस्तावेज CBI के हाथ लगे हैं राजमहल में चल रही चिटफंड कमपनियों नन बैंकिंग कमपनियों के विरध सीबी आई की ये बड़ी कारवाई देखने को मिल रही है मिल रही जानकारी के अनुसार CBI के हाथ ऐसी चिटफंड नन बैंकिंग कमपनियों से जुड़े कई दस्तावेज मिले हैं ये तीसरे दिन CBI की कारवाई चल रही है जहार खंड के इन हिस्सों में गरीब आदिवासी सुदूर ग्रामेन इलाके के लोगों को बचत का लालच दिखाकर लाखों लूट लिया जाता है लाखों करोडों की लूट को अन्जाम देकर ये नन बैंकिंग और चिटफंड कमपनी के सदस्य गायब हो जाते हैं लगातार आ रही शिकायतों के बाद CBI की कारवाई देखने को मिल रही है कमपनियों से जुड़े कई महतपूर्ण दस्तावेज CBI द्वारा जब किये जाने की जानकारी मिल रही है राजमहल में लगातार चल रही CBI की कारवाई से इलाके में हड कंप मच गया ऐसा ही होगी गोवेंद ठाकुर पूरी जानकारी के साथ जुड़ रहा है गोवेंद चिट फंड नन बैंकिंग कमपनियों के विरुध CBI की ये मैराथन कार रवाई चल रही है अपडेट चाहेंगे आपसे बिल्कुल और लोगों से मिलकर शिकायत भी सुनने की तैयारी थी CBI टीम की तो लोगों से मिलकर उनकी बाते सुनी जा रही है क्या गोवेंद ये भी समझना चाहेंगे कि आईसे चिट फंड कमपनियों के पीछे कई सफेद पोश कई बड़ी कमपनियों के हाथ रहते हैं तो उन पर भी कोई कारवाई उनसे जुड़े कुछ सबूत कोई नाम सामने आया है जाँच में चली तो नजर बनाय रखे गोवेंद फिलाल अंतमाम जानकारियों के लिए धन्यवाद तो तीसरे दिन कहें मैरतन कारवाई CBI की चिट फंड कमपनियों के खलाफ जार खंड साहिब गंज के राजमहल अलाके में जहां कई महतवोण दस्तावेज आखर CBI के हाथ लगे हैं तीसरे दिन की कारवाई में कई महतवोण दस्तावेज CBI के हाथ लगे हैं ऐसे में चिट फंड नन बैंकिंग कमपनियों से जुड़ी महतवोण जानकारी CBI के हाथ लगी है